जिन्होंने भी मुझे मलयालम फ़िल्मों को देखने का रिकमेंडेशन किया है, मैं उन सभी को तहे दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा। तो आज मैंने देखा drivinglicence नाम का एक मलयालम फ़िल्म, जिसका ड्यूरेशन है दो घंटा और पंद्रह मिनट। इसके साथ ही साथ इस फ़िल्म में लीड रोल्स में है पृथ्वीराज सुकुमारन जी, सूरज जी, मिया जॉर्ज जी, सज्जू कुरुप आदि आदि। तो कुल मिलाकर इस फ़िल्म की अगर हम कहानी के बारे में बात करते हैं तो पृथ्वीराज जी जो है वो एक एक्टर है। उन्हें किसी कारण शूटिंग करने के लिए drivinglicence की आवश्यकता है। क्या उनको drivinglicence मिल पाती है या नहीं? उस drivinglicence को हासिल करने के दौरान इन्होंने कितनी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, इन सभी विषयों पर यह फिल्म आधारित है। मुझे तो खासकर ये फिल्म बहुत ही पसंद आई। बहुत ही सिंपल सी कहानी है इस फिल्म की। परफॉर्मेंसेस के बारे में हम बात करते हैं तो जितने भी लोगों ने इस फिल्म में काम किया है उन्होंने अपना हंड्रेड परसेंट इस फिल्म को दिया है, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ। इस फिल्म को देखते समय मुझे तो कहीं पर भी ये फिल्म बोरिंग नहीं लगी। आप अपने पूरे परिवार के साथ इस फिल्म को मिलजुल कर देख सकते हैं। कहीं पर भी आपको ये फिल्म बोर नहीं करेगी। उसके साथ ही साथ सूरज जी की जो पत्नी है उनका काम तो काफ़ी मज़ेदार रहा। काफ़ी सारे सीन्स में वो हमें हंसाती हैं, वो मुझे काफ़ी पसंद आया। सिंपल ह्यूमर जो हम कहते हैं वो मुझे इस फिल्म की बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। उसके बाद पृथ्वीराज जी और जो पुलिस इंस्पेक्टर जी होते हैं उन दोनों के बीच जो नोक-झोंक होती है वो भी मुझे काफ़ी पसंद आया। और क्लाइमैक्स में जाते जाते दोनों ही कैरेक्टर्स कैसे बदलते हैं उन सभी को एकदम अच्छे तरीके से ये फिल्म हमें दिखाती है। ओवरऑल इस फिल्म को आप अपने पूरे परिवार के साथ ज़रूर देखिएगा। मैं इस फिल्म को देता हूँ फोर आउट ऑफ फाइव। ऐसा भी सुनने को मिला है कि इस फिल्म को तेलुगु में रवि तेजा जी रीमेक करने वाले हैं। देखिए, रीमेक खासकर मुझे पसंद नहीं आते, लेकिन अगर कर भी रहे हैं तो ठीक ठाक रीमेक कैसा रहेगा वो मुझे देखने की उत्सुकता रहेगी। चलिए, अगर आपने drivinglicence इस मलयालम फिल्म को देखा है तो आपका राय क्या है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।